जय श्री कृष्णा दोस्तों B.S sharma family में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज की वीडियो में हम सफला एकादशी के दिन किए जाने वाले उपायों के बारे में बताने वाले हैं, जिससे कि आपके जिस भी कार्य में अगर आपके बाधा आ रही है, संतान प्राप्ति में, धन प्राप्ति में, नौकरी में, शिक्षा में अगर आपको सफलता नहीं मिल पा रही है तो सफला एकादशी के दिन अगर आप उपाय करते हैं, व्रत करते हैं तो निश्चित ही आपके कार्य में सफलता मिलती है। तो दोस्तों, उन उपायों को जानने से पहले अगर अभी तक आपने B S sharma family channel को सब्सक्राइब नहीं कर रखा तो सब्सक्राइब अवश्य ही कर लें, बगल में बेल आइकन को दबा दें, जिससे मेरी आने वाली सभी लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। दोस्तों, एकादशी श्री हरि भगवान का प्रिय दिन माना जाता है और सफला एकादशी का बहुत अधिक महत्व बताया जाता है, क्योंकि अगर आपके किसी भी कार्य में अगर बाधा आ रही है, आपका कार्य सफल नहीं हो पा रहा, तो इस दिन व्रत करने से, उपाय करने से निश्चित ही आपके कार्य में सफलता मिलती है। दोस्तों, जिन भी बहनों को देखिए संतान की प्राप्ति में रुकावट आ रही है, बाधा उत्पन्न आ रही है, तो उनको व्रत अवश्य करना चाहिए। और जो लोग देखिए व्रत नहीं भी कर सकते वो उपाय अवश्य करें। दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपको कई सारे उपाय बताने वाले हैं। अगर आप सारे करें तो बहुत ही श्रेष्ठ है, अगर आप सारे नहीं भी कर सकते, जितने भी आपसे किए जाएं तो आप अवश्य ही करें। दोस्तों, एकादशी के दिन देखिए सबसे पहले तो ब्रह्म मुहूर्त में जगना चाहिए, स्नान करें, अगर हो सके तो पीले वस्त्र धारण करें। जिनको देखिए संतान की प्राप्ति नहीं हो पा रही वो तो अवश्य ही पीले वस्त्र धारण करें। दोस्तों, इस दिन देखिए श्री हरि भगवान का पूजन करना चाहिए और साथ ही माता लक्ष्मी का पूजन भी अवश्य करना चाहिए। अगर आपके घर में देखिए लट्टू गोपाल जी की मूर्ति है तो इस दिन आपको देखिए कच्चे दूध और उसमें थोड़ा सा अगर आपके पास केसर है तो केसर से अवश्य स्नान कराना चाहिए। ओम नमो भगवते वासुदेवाय कहते हुए श्री हरि भगवान को उसमें थोड़े से तुलसी के पत्ते डालकर स्नान कराएं। अगर आपके पास जैसे मूर्ति नहीं है, तस्वीर है, तो आप थोड़े से दूध के छींटे अवश्य लगाएं और उसके बाद शुद्ध जल से उनको स्नान कराएं और उनको पीले वस्त्र पहनाएं, पीला चंदन लगाएं और पीले पुष्प अवश्य ही चढ़ाएं। इस तरह से श्री हरि भगवान का पूजन करें, भगवान कृष्ण का पूजन करें। अगर आप व्रत करते हैं तो व्रत का संकल्प करें। अगर आप व्रत नहीं भी कर सकते तो इस दिन सात्विक भोजन करें, प्याज लहसुन का प्रयोग ना करें और कम से कम भोजन ग्रहण करें। हो सके तो आप मतलब एक समय भोजन कर लें। श्री हरि भगवान के आगे या भगवान कृष्ण के आगे धूप दीप जलाकर ओम नमो भगवते वासुदेवाय मंत्र का जाप करें। अगर आप संतान की इच्छा रखते हैं तो संतान गोपाल मंत्र का अधिक से अधिक जाप करें। दोस्तों, और श्री हरि भगवान के आगे या भगवान कृष्ण के आगे अपनी परेशानी अवश्य बोलनी चाहिए। जो भी आपकी दिक्कत है, परेशानी है, जिस भी कार्य में आपको बाधा आ रही है, चाहे संतान प्राप्ति में, नौकरी में, विद्या में, शादी में, जिस भी कार्य में अगर आपको बाधा आ रही है तो उसको अवश्य बोलें। साथ ही दोस्तों, इस दिन श्री हरि भगवान को आप सफ़ेद वस्तु का भोग लगाएँ, आप चाहे तो खीर का भोग लगा सकते हैं या सफ़ेद मिठाई का भोग अवश्य लगाएँ। अगर आपको देखिए धन प्राप्ति में रुकावट आ रही है तो भगवान विष्णु के साथ माता लक्ष्मी का पूजन अवश्य करना चाहिए। साथ ही दोस्तों, अगर इस दिन सायकाल के समय पर अगर आप किसी भी भगवान राधा कृष्ण के मंदिर में जाते हैं, वहाँ पर पीले फूलों की माला उनको अर्पित करते हैं और साथ ही वहाँ पर एक दीपक प्रज्वलित करें और भगवान श्री हरि के किसी भी मंत्र का ओम नमो भगवते वासुदेवाय मंत्र का अधिक से अधिक जाप करें। दोस्तों, अगर आपके घर में लट्टू गोपाल जी हैं तो आप अपने घर में भी कर सकते हैं, नहीं तो आप किसी भी मंदिर में जाकर भी कर सकते हैं। दोस्तों, इस दिन देखिए दीपदान का बहुत अधिक महत्व बताया गया है, तो इस दिन आप तुलसी के नीचे एक दीपक अवश्य जलाएं और साथ ही रात्रि के समय श्रीहरि भगवान के आगे या भगवान कृष्ण के आगे एक अखंड दीपक अवश्य जलाना चाहिए। दोस्तों, अगर आपको संतान प्राप्ति में रुकावट आ रही है तो आप अपने घर के ईशान कोण में एक दीपक जला सकते हैं, नहीं तो आप भगवान कृष्ण के आगे या लट्टू गोपाल जी के आगे भी ये दीपक जला सकते हैं। दोस्तों, ये दीपक मतलब थोड़ा सा बड़ा लें ताकि पूरी रात ये दीपक प्रज्वलित रह सके। साथ ही दोस्तों, अगर आपकी जैसे कोख बनी हुई है या किसी भी कार्य में आपके बहुत ज़्यादा रुकावट आ रही है तो इस दिन पीपल का पूजन भी अवश्य करना चाहिए, क्योंकि दोस्तों पीपल में श्रीहरि भगवान के साथ माता लक्ष्मी का वास माना जाता है। और इस दिन अगर पीपल पर अगर आप जल चढ़ाते हैं, पीपल के नीचे दीपक जलाते हैं, तो निश्चित ही उस कार्य में आपको सफलता मिलती है। तो दोस्तों, इस दिन भी आप पीपल का पूजन अवश्य करें। और तुलसी के पूजन का बहुत अधिक महत्व बताया जाता है, तो आप तुलसी पर थोड़ा सा कच्चा दूध डालकर और मतलब तिलक चंदन लगाकर उनके आगे भी एक दीपक अवश्य जलाएं और तुलसी की ग्यारह परिक्रमा ओम नमो भगवते वासुदेवाय कहते हुए अवश्य लगानी चाहिए। अगर आपके कार्यों में बाधा आ रही है, आपको धन की प्राप्ति नहीं हो पा रही या आपको संतान की प्राप्ति नहीं हो पा रही, तो तुलसी माता के आगे भी अपनी मनोकामना अवश्य बोलनी चाहिए, क्योंकि तुलसी माता के आगे जब हम कोई अपनी परेशानी या अपनी इच्छा बोलते हैं तो शीघ्र ही श्री हरि भगवान के पास पहुंच जाती है। तो दोस्तों, इन उपायों को अवश्य करें। और जो आपने श्री हरि भगवान को भोग लगाया है या भगवान कृष्ण को भोग लगाया, चाहे आपने खीर का लगाया है या आपने मतलब व्रत का ही आपको देखिए भोग लगाना है, और उसमें तुलसी अवश्य डालें और पूरा सह परिवार उस प्रसाद को ग्रहण करें। निश्चित ही आपकी जिस भी कार्य में बाधा आ रही है वो अवश्य ही दूर होगी और श्री हरि भगवान के साथ माता लक्ष्मी की कृपा आपको अवश्य ही प्राप्त होगी। दोस्तों, एकादशी का बहुत अधिक महत्व है, लेकिन सफला एकादशी का सबसे अधिक महत्व इसलिए माना जाता है कि कार्यों में सफलता मिलती है, हर कार्य आपका निर्विघ्न पूरा होता है। दोस्तों, अगर आपको हमारी जानकारी वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक अवश्य ही करें। आप सभी को जय श्री कृष्णा।